दोस्तों याद रहे हैं यूट्यूब हमारे इस वीडियो की नोटिफिकेशन 19 लाग सब्सक्राइबर्स में से सिर्फ हजार लोगों को ही बेजेगा और थोड़ी देर में इस वीडियो को भी गायब कर देगा क्योंकि उसे अशलीलता से ज्यादा पैसे मिलते हैं नकि हमारे जैसे ज्यानवर्थक वीडियो से इसलिए अगर आप चाहते हैं कि हम और वीडियो लाते रहें तो कृपया इसे इतना शेयर करें कि यूट्यूब के मुँपे थमाचा लग सके हमारी दुनिया में लगभग हर कदम पे नए रहसे चुपे हुए हैं इंसान इस दुनिया पर कर रख दिया है और सकते में डाल दिया है आज बात करेंगे ऐसे ही टॉप 10 पुरा तत्व खोजों की जिनने देखकर हर कोई हैरान और परिशान हो जाता है सबसे पहले बात करेंगे 20 फिट की तलवार की जिसका वजन है 14 किलोग्राम से भी ज्यादा आम तोर पर पर पुराने समय में तलवारों का वजन इससे कम हुआ करता था और उनकी उंचाई भी इतनी नहीं हुआ करते थे इसलिए वैग्यानिकों ने जब इस तलवार को देखा तो सबसे पहले उन्हें यहीं लगा कि क्या यह सौर्ड एक जाइंट की है ऐसा जाइंट जो कि हमने आज तक सिर्फ फिल्मों में ही देखे हैं यह चौंकाने बाली बात यह है कि जाइंट के बारे में भले ही हमारे इतिहास में कुछ नहीं बताया गया हो लेकिन जहां पूरा तत्व विभाग को यह तलवार मिले उसी जगा पर उन्हें जाइंट वोरियोस के फॉसिल्स भी मिले इतिहास करों का एक धड़ा यह भी मानता है कि हो सकता है कि यह फॉसिल्स किसी जानवर के हो क्योंकि इनके पूरी तरह से शत्विशत हो जाने के करण यह पता नहीं चल पा रहा है यह हैं किसके इतिहास करों का ये भी मानना है कि हो सकता है कि ये तलवार स्टाच्यूज सिंबल के रूप में प्रयोग की जाती रही हो हलें कि सच क्या है अब तक पता नहीं चल पाया है साल 1974 ये साल वैसे तो इतिहास की नजर से कुछ खास नहीं है इनकी खासियत ये थी कि हर सैनिक का अलग-अलग तरह से बनाया गया था यानि कि किसी की भी शकल दूसरे से मैच नहीं कर रही थी अब तो किस पर बहुत ज्यादा खुलासा तो नहीं किया जा सका है लेकिन जायनकार ये बताते हैं कि ये सैनिक चीन के पहले समराट कें शौंग को उसके मरने के बाद सुरक्षा देने के लिए बनाया गया थे ऐसा भी माना जाते है कि शौंग की कबर में ख़जाना है लेकिन आकेलोजिस वहां जाकर इसे खराब नहीं करना चाहते टेरा कोटा आर्मी को साथ लाग से ज्यादा सैनिकों ने बनाया था दोजार सोला में एजिप्ट में घर के रेनोवेशन के दौरान एक सिक्का मिला जिसके एक तरफ एक एलियन जैसे दिखने वाले क्रीचर के इमेज थी और दूसरी तरफ एक UFO बना हुआ था उस कॉइन पे लैटिन में opportunist address लिखा हुआ था जिसका मतलब हिंदी में है वो आने वाले हैं तो क्या इसका मतलब ये है कि एलियन आने वाले हैं? बिल्कुल नहीं ये कॉइन यूनाइटिज स्टेट्स के थे और एक लेड़ी को रेप्रेजेंट कर रहे थे लेकिन किसी नहीं बदलकर एलियन की इमेज इन पे लगा दी थी ऐसे कॉइन को होबो कॉइन्स कहा जाता है इन्हें लोगों को मैनिपुलेट करने के लिए सेत्रह सो पच्चास में बनाया जाता था कम्प्यूटर का विश्कार 1975 में हुआ था लेकिन क्या आप जानते हैं कि कम्प्यूटर हमारी धर्ती पे उससे पहले से मौजूद है बात है साल 1901 की रोम के असपास एक डाइविंग टीम को बहुत सारा खजाना मिला इस खजाने में गहने थे हीरे जवाहरात थे लेकिन सबसे खास था एक अजीब सा मेकानिजम इसे देखकर भी ये समझा नहीं जा पा रहा था कि आखर इसे प्रयोग कहां किया जाता होगा इसमें बहुत से गियोस थे ऐसा लग रहा था जैसे ये किसी रत का पहिया है अब तक पता नहीं चल पाया है दोस्तों अपने Great Wall of China के बारे में तो सुनाई होगा लेकिन क्या आप अंदाजा भी लगा सकते हैं कि दुनिया में कोई वाल उससे भी ज्यादा एंशेंट और रहस्यम ही है मैं बात कर रहा हूँ 1500 किलोमेटर लंबी खट शेबीब नाम की दिवार की जिसे पहली बार एक ब्रिटिश साइंटिस ने प्लेन से नोटस किया था जॉर्डन में मौजूद ये दिवार पूरी तरह से डामेज हो चुकी है और अब सर्फ इसके निशान मौजूद हैं जहां बीच पीच में बड़े चबूतरे नजर आते हैं जो कि इसे एक किले की दिवार के शकल देते हैं हलंकि ये कब बनी इसमें अभी भी डाउट्स हैं माना जा रहा है कि ये साल 312 BC से 5500 AD के बीच बन कर तयार हुए है हलंकि अब तक इसे बनाने वालों के बारे में और इसके उदेशी के बारे में कुछ पता नहीं चल पाया है पिछली साइट की तरह ये साइट भी जॉर्ड़न में ही है और रहसे माई है 1920 में एक ब्रिटिश पाइलट ने तस्वीरें कीची और ये पता चला कि जॉर्ड़न में बड़े बड़े गोले बने हुए है ये गोले 686 फीट की त्रिज्या के हैं रसोच के बाद ये पता चला कि ये लगभग 2000 साल पुराने है इन्हें ढंग से देखने के बाद ये पता चला कि इन्हें बनाना मुश्किल नहीं है लेकिन इन्हें बनाया किसलिए गया था ये आज तक पता नहीं चल पाया है साइंटिस ने जब इसे स्पेस से एक्जामिन किया तो ये किसी हिलिपैड की तरह ही नज़र आ रहे थे इन पर रिसेर्च अब भी जारी है लूना के पिरामिड को लगभग 4350 साल पहले बनाया गया था तब से अब तक ये पिरामिड लगातार तबाह होते जा रहे हैं और इन में जाना रिस्की माना जाता है हलें कि 2019 में पुरा तत्व व्यभाग को पिरामिड में जाने की इजाज़त दे दी गई और वो 30 फुट लंबी एक टनल से पिरामिड के अंदर तक गए जहां उन्हें बहुत कुछ ऐसा मिला जो कि समझ के बाहर था इन्हें वहाँ पर कैलिग्राफी मिले और माना जा रहा है कि अंदर एक बहुत बड़ी लाइबरेरी भी हो सकते है हलें कि है या नहीं ये रिस्टोरेशन के बाद ही पता चल पाएगा साओधी अरब में मौझूद अलनसला मौनलिथ OSS के बीच में मौझूद है इस पर आर्टवर्क बनाये गया है जो कि 4000 साल पुराना है हलनकि इसे इसके आर्टवर्क की वज़़ा से नहीं बलकि इसके तूटने की वज़़ा के करण याद किया जाता है दूस्तों ये दो हिस्सों में कटी हुई है और इसका कटाव बिलकुल प्लेन है जैसे इसे किसी लेजर या मशीन से काटा गया हो प्लेन तो सामान ने हथियारों से भी किया जा सकता है लेकिन इसके कटाब में इतना ज्यादा स्पेस भी नहीं किसे किसी हथियार से प्लेन किया जा सके इसके प्लेन और स्मूथ होने का कारण वैसे तो अब तक पता नहीं चल पाया है लेकिन कहाई ये जाता है कि ये हवा के कारण हुए हो सकते हैं आपको क्या लगता है क्या ये एलियंस ने किया है या लेजर ने यॉनागूनी आइलेंड जपान में पानी के अंदर एक बड़े रॉक फॉर्मेशन के नीचे दबा हुआ है इसे देखने वाले बताते हैं कि एक दबा हुआ पिरमिड है पहली बारे से 1986 में स्कूबा इंस्ट्रॉक्टर के द्वारा खोजा गया था एक तरफ जहां इसे पिरमिड माना जा रहा है वहीं दूसरी तरफ साइंटिस्स ये भी कह रहे हैं कि ये एक नैचरल फॉर्मेशन भी हो सकती है जो कि पानी के दबाव के कारण बन कर तयार हुई हो हलंकि इस बारे में भी कुछ खोजा नहीं जा सका है सिर्फ कयास ही लगाए गए है एक थियोरी ये भी कहती है कि ये खोई हुए अटलैंटस से जुड़ा हुआ हो सकता है तो ये दूसरी थियोरी का कहना है कि ये एलियन्स द्वारा बनाए गया हो सकता है क्योंकि इंसान के लिए पुराने समय में पानी के नीचे ऐसा कुछ बनाना लगभग नामुम्किन था जो कि सच भी है हलंकि ये क्या है इसके खोज अब तक जारी है दिल्ली में बना कुटब मिनार अपनी 73 मीटर की उचाई के लिए जाना जाता है और पूरे दुन्या में प्रसिद है लेकिन यहां कुटब मिनार देखने आने वाले सैकड़ो साल पुराने इस पूल को देखकर लोग हैरान रह जाते हैं ऐसा माना जाता है कि यह कुटब मिनार से भी ज्यादा पुराना है और तकरीबन 1600 साल पहले बनके तयार हुआ लोगों को इस बात की हैरानी होती है कि अब तक इसमें किसी भी तरह की जंग नहीं लगी है यह कैसे संभब है इस बात का जवाब अब तक साइंटिस्ट नहीं दे पाए है 1600 साल पहले इसे चंदरगुप्ट सेकेंड ने बनवाया था इस पर जंग न लगने के पीछे दो थियोरीज दी जाती है पहली तो यह की हो सकता है कि इसे बनाने के लिए बहुत ज़्यादा फॉसफ़रस का यूज किया गया हो तक इसे ऑक्सिडाइजेशन से बचाया जा सके दूसरा कारण यह हो सकता है कि इसका एंवार्णमेंट इस तरह से बनाया गया हो कि इस पर जंग न लग सके हलंकि खुले आसमान के नीचे ये भी संभब नहीं है और अब इन दोनों थियोरीज को नकार दें तो कोई थियोरी बचती ही नहीं जो इस लोह स्तम की गुत्थे सुलचा सके तो दोस्तों ये थी वो अमेजिंग खोजे आपको इन में से किस खोज ने सबसे ज्यादा है कॉमेंट करके जरूर बताएं इन खोजों को देखकर यही का आ जा सकता है कि अभी भी अपने इतिहास के बारे में हमें 1 पोसेंट भी नहीं पता खर वीडियो को लाइक और शेयर करना और हमारे इस चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कोल न भोले